Hello friends, myself doctor Satya और Shree Homoeo के इस नए वीडियो में मैं आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम आपको जानकारी देने वाले हैं बहुत ही बढ़िया मेडिसिन के बारे में जो बहुत ज़्यादा यूजफुल है आपके बॉडी के, खास तौर पे क्रॉनिक स्किन इन्फेक्शन के लिए। इसमें आता है आपका अगर कॉम्प्लेक्शन बहुत ज़्यादा डार्क हो जा रहा है, हाइपर pigmentation हो जा रहा है, acne है, pimples है, ये चाहे आपके फेस में है या पूरी बॉडी में कहीं पर भी है, कहीं पे स्किन बहुत ज़्यादा डार्क हो जा रही है, बहुत थिकनिंग हो जा रही है स्किन की, तो ऐसे सभी कंडीशन में मेरे पास है तो बहुत ही बढ़िया homeopathic मेडिसिन जिनका इस्तेमाल करके आप इस तरह की समस्या से निजात पा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट homeopathic treatment पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएँ।
दोस्तों, जो भी हमारे चैनल Shree Homoeo पे पहली बार आ रहे हैं, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकॉन टैप, क्योंकि इस तरह के नॉलेज वीडियोस मैं आपके लिए रोजाना लेकर आती रहती हूँ। तो दोस्तों, आज हम आपसे बात कर रहे हैं बहुत ही बढ़िया और पावरफुल homeopathic मेडिसिन के बारे में जो बहुत ज़्यादा स्पेशली यूज होती है आपकी स्किन के प्रॉब्लम्स में। हमारे पास है ये दवा जिसका नाम है सारसप्रिल्ला। ये सारसप्रिल्ला Mother Tincture फॉर्म में है और दूसरी दवा है Berberis Aquifolium Q. Q का अर्थ है कि ये Mother Tincture फॉर्म में है। तो जब भी आप दवा लेंगे ये चीज़ आपको हमेशा ही ध्यान रखनी है कि Berberis Aquifolium Q में है और सारसप्रिल्ला भी क्यू में है। ये दोनों homeopathic मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होती है और सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है इनको स्किन की प्रॉब्लम्स के लिए। स्किन में बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है, जैसे कि सबसे मेन प्रॉब्लम की बात करूँ तो acne pimples, चेहरे पे मुहासे, कील मुहासे हो जाना, पस भरी फुंसियाँ हो जाना, कई बार इनका ठीक होने के बाद भी चेहरे पे दाग धब्बे जैसे निशान छोड़ जाना, कई बार हाइपर pigmentation यानी चेहरे पे किसी भाग का बहुत ज़्यादा काला हो जाना या शरीर में किसी भाग का कुछ हद से ज़्यादा काला होना, ऐसी सभी कंडीशन में ये दवा इस्तेमाल की जाती है। इसके साथ साथ दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि लूपस की कंडीशन होती है यानी क्रॉनिक स्किन डिजीज होती है, कई सारी प्रकार की होती है, उसमें से एक लूपस कंडीशन है। और इसके अलावा दोस्तों कई बार हर्पीज की प्रॉब्लम रहती है या स्किन का आपका बहुत ज़्यादा ऐसा रहता है, पैची टाइप की रहती है और निकलती रहती है बार बार स्किन, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव रहती है स्किन। तो ऐसी सभी कंडीशन में जिसमें स्किन में आपको दाग धब्बे, दाने, खुजली, इस तरह की कोई भी आपकी कंडीशन हो रही है, उसमें इस दवा का प्रयोग किया जाता है। चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि ये जो दवाएं हैं इनको लिया किस प्रकार से जाए। ये homeopathic mother tinctures हैं, इनको आपको थोड़े से पानी में, पानी कितना हो लगभग आधा कप या आप मान लें तो 15 से 20 एम एल के करीब पानी होना चाहिए, और उसमें इन दोनों दवाओं से 15 बूंद सारसप्रिल्ला Mother Tincture को और 15 बूंद Berberis aquifolium mother tincture को मिक्स करके दिन में दो बार पीना है। इस तरह से इस दवा को लिया जाएगा। कब लेना है? आपने जब भी खाना खाया है उसके आधे घंटे पहले आपको दोनों दवाओं का सेवन कर लेना है। यदि आपने कुछ खाया है तो अपना पानी पी लीजिए और लगभग 10 मिनट वेट करिए, उसके बाद ही दवाओं का सेवन करेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों, यदि आपको बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हो रखे हैं जिसके आप चाहते हैं कि त्वचा से इसके निशान चले जाएं, तो आपको एक्सटर्नली कॉटन से लेकर Berberis aquifolium mother tincture को उस जगह पर लगाना भी है। अगर आपके पूरे फेस में या बॉडी के किसी स्पेसिफिक पार्ट में दिक्कत है, वहाँ पर भी आप इसे डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपकी स्किन थोड़ी सी ड्राई है या आप सर्दियों का मौसम है तो आप हल्का सा कोकोनट ऑयल मिलाकर लगा सकते हैं, तो और भी बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। चलिए बात कर लिए दवा इस्तेमाल करें तब कौन से परहेज आपको रखने हैं। यदि आप ऐसी कोई भी चीज़ खा रहे हैं जिससे आपको ऐसा लगता है कि स्किन में एलर्जी हो जा रही है, कई लोगों को बहुत सी चीज़ों से एलर्जी होती है, कोई स्पेसिफिक नहीं है, लेकिन कई लोगों को किसी क्रीम से या किसी सोप से या आपको एक्सेसिव सनलाइट एक्सपोजर से या कुछ खाने पीने से एलर्जी रहती है, तो इन चीज़ों को आपको टोटली अवॉइड करना है। बहुत ज़्यादा सन एक्सपोजर से भी बचना है। नॉर्मली जो सुबह की गुनगुनी धूप होती है उसमें आप बैठ सकते हैं, लेकिन एकदम तेज़ वाली धूप में नहीं बैठना चाहिए। दूसरा, आपको अगर आप नॉनवेज वगैरह बहुत ज़्यादा ले रहे हैं और बहुत ज़्यादा आपको pimples वगैरह निकलते हैं तो आपको थोड़ा सा इसको कम करना चाहिए। बहुत ज़्यादा मिर्च मसालों का प्रयोग करते हैं तो उसका सेवन भी कम करना चाहिए। पानी अधिक से अधिक मात्रा में पिए और साथ ही साथ दोस्तों एक हेल्दी डाइट प्लान को फॉलो करें। बहुत ज़्यादा जंक फूड का सेवन ना करें। अल्कोहल, स्मोकिंग, अगर ऐसी कोई आपकी हैबिट है, कोई आपको लत लगी हुई है तो उसको नहीं करना है। कॉफ़ी का सेवन नहीं करना है और साथ ही साथ दवाइयों को रेगुलर बेसिस पर टाइम से लेना भी ज़रूरी है। तो आई होप दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो Shree Homoeo चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इसी के साथ साथ दोस्तों यदि कोई भी डाउट है आपके पास तो आप यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में या मेरे लाइव सेशन में आकर पूछ सकते हैं। और अगर किसी क्रॉनिक बीमारी से परेशान है जिसके लिए आप हमारे द्वारा प्रॉपर ट्रीटमेंट कराना चाह रहे हैं तो हमारे व्हाट्सएप के number nine three zero five zero two four two nine one पर मैसेज करके फीस पेमेंट करके डिजायरेबल टाइम का अपॉइंटमेंट एंड ट्रीटमेंट प्लान भी बुक कर सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं, ये दोनों दवाएं अगर आप ले रहे हैं किसी क्रॉनिक स्किन इन्फेक्शन के लिए तो आपको ये दवाई कहाँ से मिल जाएंगी। जो वीडियो आप देखते हैं उसके डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी है या हमारी website W W dot Shree Homeo center dot com से जाके आप लोग ऑर्डर कर सकते हैं। तो आई होप दोस्तों जानकारी पसंद आ रही होगी। वीडियो को कर दीजिए लाइक शेयर और फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। मिलते इसी तरह के अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।